हम लोग Digital Marketing का SOP 1 और SOP 2 दोनों भी साथ में देखने वाले हैं Actually उन्होंने दिया हुए with the help SEO tool एक tool है जैसे हत्यार होता है कोई भी जैसे हम लोग लिखते हैं अपने पास जो लिखने के लिए जो टूल है वो पेन है अपना तो उस टूल का यूज करके हम लोग जैसे अब अगर पेन मेरा है तो पेन से अंसर लिखते हैं वैसे ही हम लोग को क्या बला है एक website आपको दिया जाएगा ओके यह टूल आपको freely available है और optimize करने के लिए optimize utilization मतलब क्या होता है उसका मतलब होता है उसका audit करना website का तो website आपको teacher और examer आपको provide करेगा कौन सा भी website जैसे कि मैंने मानो मैंने decide क्या इसका optimize करने के लिए मैं decide करता हो कि एक website लेते हम लोग youtube.com अगर उसका होता रहेगा तो उसका ने तो मैंने बला कि हमें normal ही मालूम है facebook.com अगर हमें मालूम है instagram.com जो website हमें मालूम है उस website का हम लोग क्या करते है वहाँ पे audit करने की कोशिश करते हैं जैसे decide किया है facebook का audit होता है तो अच्छी बात है तो हम लोग उसका audit करके हम लोग देखते हैं उसमें क्या क्या है करके तो हम लोग के लिए उन्होंने बलाए कि आपको SEO tools दूनना है तो सबसे पहले आप अगर book आपके हाथ में है तो यहाँ पे सबसे end मे दिया वाई optimize tool के नाम अलग-अलग company के नाम दिये उन्होंने यहाँ पे रहेंगे यहाँ पे यहाँ पे note करके लिखा है देखाए SOP4 के बाद में लिखावाई एक note है पेज के अंदरी वहाँ पे दिया हुआ है freely जो website नाम है वह है www.seooptimizer.com या तो HWTP उन्होंने rank.com करके दिया हुआ है ठीके और आगे दिया हुआ है SEO-sitesketchup.com यह कोई भी एक website open करेंगे हम लोग और उस website का क्या करेंगे optimize करने के लिए कोशिच करेंगे मैं internet में आ गया मैं अभी तक बात ही कर रहा था हूँ मैं internet में आ गया मैंने decide किया था कि facebook.com का हम लोग क्या करेंगे या त का SEO optimize करके आप अपने mobile में भी यह website open कर सकते हैं देखो www.seoptimer.com करके website का नाम है यहाँ पर दाके इंटर दे दिया इंटर देने के बाद यहाँ पर यहाँ पर जो example of the company का नाम लिखा है यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कोई भी website का नाम डाल सकते हैं last time student को पढ़ाया था तो www.lokmot.com डाला था मैंने last video देखो के तो आज मैंने बुला था कि मैंने website का नाम डालता हो facebook लेकिन पहले तो यहाँ पर facebook का नाम क्या है देखते हैं हम लोग www.facebook.com करके हैं बरो ना लेकिन यह पूरा नाम देखा जाएगा तो इसका जो नाम आता है वो www.facebook.com और यह डालने के बाद इसका audit के ओपर क्लिक करोगे तो आटोमेटिकली audit आ गया audit करने के पहले ही आप पहला question क्या लिखा हुआ है देखो यहाँ पे audit चालू हो गया मेरा यहाँ पे तो audit में first question लिखा हुआ है उन्होंने audit करने के बाद first question लिखा है name of the website you are optimized तो मैंने बोला कि मैं optimize किसका कर रहा हूँ www.facebook.com का optimize कर रहा हूँ उसके बाद उन्होंने second question लिखा वाए ज़र the side has title tag है या नहीं है वापे अभी title tag के लिए में down arrow से यहां से नीचे नीचे देख रहा हूँ title tag ऐसे कुछ देख रहा है यहां पे tag दिखा पूछ भाई title tag करके दिया क्या हाँ यहाँ पर title tag दिया वाए और उससे भी उन्होंने सही करके दिया वाए क्योंकि उनके between क्या होना चाहिए कि 10 to 70 होना चाहिए Facebook login का कितना length है 28 है उनका length इतना होना चाहिए तो title tag available है तो यहाँ पर answer आएगा इस में title tag है yes second question पूचा उसके बाद third question दिया वाए there the side has the header tag header tag है क्या अगर if yes अगर आप yes बोलते हो उसे which tag are there कौन से tag है वाँ पर तो मैंने यहाँ पर नीच आया तो यहाँ पर उन्होंने कि title tag है तो यह title tag कौन से कौन से है h1 नहीं यूज किया हुआ है यहाँ पर उन्होंने दिया है h2 है h3 है यह पूरा chart आपको वहाँ पर draw करके लिखना है जैसे आपने जब भी मुझे book submit किया था वहाँ पर भी h1 करके लिखा था h3 ही सब कुछ लिखा था as it is आपको वैसे chart बना के third question का answer देना है उसका four question लिखा हुआ है कि image use alter attribute वहाँ पर image का attribute किया हुआ है क्या तो नीचे आया क्या और दूंडो image attribute यहाँ पर दिखाए दे रहा है yes वहाँ पर भी answer क्या आएगा yes attribute है दूंडना है आपको खाली आप एक example मैंने बूला था कि example दे रहा हूँ आपके हाथ में अगर कोई book है तो book कौन से company का है उसका price कितना है अगर मैं बोलता हूँ कि book के pages कितने है उसमें index है या नहीं है तो index है तो कौन से कौन से index है यह सार अगर मुझे मुझे बोलता रहा हूँ तो यहाँ पर जो दिख रहा है उससे यह answer में लिखना है आपको तो यहाँ पर image alter attribute लिखा हुआ है तो as it is answer दे रहा है what is the comment about the usability usability कि क्या है करके देखना है तो नीचे जाके देख रहा हो तो मुझे यहाँ पर मिल गया यह जो है इसका usability क्या है D बस और यह answer में यह भी आपको लिखना है your page is okay but could be the more usability across the device तो यह सारा question के answer लिख के आपको submit करना है हो गया आपका SOP 1 complete